हेलो फ्रेंड्स, आज मेरी बेटी का डिमांड था लंच में मुझे ब्रोकली फ्राई राइस खाना है। इसे लंच में खाए या फिर डिनर में बहुत ही टेस्टी लगता है और बस इसकी तैयारी फटाफट से कर लेती हूँ। तो यहाँ मैं ब्रोकली के सिर्फ़ फूल वाला पार्ट को ले रही हूँ। तो इसे छोटे छोटे पीसेस में पहले काट लेना है। फ्राई राइस ना मेरी फेवरेट डिश है क्योंकि ये बहुत ही जल्दी बन जाती है। इनफैक्ट यदि आपके पास घर पर बॉयल्ड राइस है तो ये और भी जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। अपनी मनपसंद सब्जियों को इस बॉयल्ड राइस में ऐड करें और एक नई डिश बनकर तैयार हो जाती है जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इस फ्राई राइस को बनाने की तैयारी मैं पहले ही कंप्लीट कर चुकी हूँ, बस इस ब्रोकली को काटना था तो ये भी कट चुका है। और इस फ्राई राइस को बनाने के लिए मैं बासमती राइस का इस्तेमाल की हूँ। आप कोई भी राइस का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही लहसुन ले ली हूँ, हरी मिर्च, कैरेट, येलो zucchini और ग्रीन zucchini, साथ ही प्याज, हरे धनिए के पत्ते और ढेर सारी ब्रोकली। तैयारी होते ही अब चलते हैं इसे बनाने के लिए। तो कढ़ाई में डालना है घी। घी के जगह तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी के गर्म होते ही लहसुन डाल देना है। एक चम्मच हरी मिर्च अपने तीखे के अकॉर्डिंग डालें। साथ ही तिल भी ऐड कर रही हूँ, एक चम्मच के करीब है। और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए भून लेना है कुछ सेकंड के लिए। लहसुन का कलर चेंज होते ही इसमें ऐड कर दे रही हूँ प्याज। तो यहाँ मैं एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक चॉप कर ली हूँ, उसे डाल रही हूँ। प्याज को भी कुछ सेकंड के लिए ही भूनना है। फ्राई राइस में तो यही है कि सब्जियों का क्रंच बना रहे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना होता है। हाँ उसका कच्चा फ्लेवर निकल जाए उतना ही, लेकिन सॉफ्ट नहीं करना होता है, क्रंची रहे तो ही राइस में अच्छा लगता है। तो देखिए प्याज का कलर हल्का सा चेंज होते ही इसमें डाल दे रही हूँ ब्रोकली। ब्रोकली को भी प्याज के साथ अच्छी तरह मिक्स करते हुए पका लेना है। तो बीच बीच में चलाते हुए रहे ताकि ये जले नहीं। फ्राई राइस बनाते वक्त आप इसमें कितना चावल ऐड कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग इसमें सब्जियाँ एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें नमक स्वाद अनुसार मिक्स करने के बाद इसे थोड़े देर के लिए मैं कवर करके पका रही हूँ। लगभग एक मिनट कवर करके पकाने के बाद कवर हटा ली हूँ और इसे फिर से मिक्स कर लेना है। अब इसमें ऐड कर रही हूँ बची हुई सब्जियाँ। तो यहाँ पे जो zucchini दोनों कलर की और कैरेट है वो सभी डाल देना है और गैस का आंच रखेंगे तेज पे ही और इसे लगातार इस तरह चलाते हुए पकाएंगे। लीजिए, सारी सब्जियों की भुनाई अच्छी तरह से हो चुकी है। तो इसके स्वाद को और भी बढ़ाने के लिए इसमें डाल रही हूँ काली मिर्च का पाउडर एक छोटा चम्मच। साथ ही इसमें कुछ सॉस भी ऐड कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं विनीगर डाली हूँ एक चम्मच, सोया सॉस दो चम्मच, टमाटो केचप चार चम्मच और चिल्ली सॉस मैं दो चम्मच डाली हूँ। सारे सॉसेस को अच्छी तरह से सब्जियों में मिक्स कर लेना है।
सब्जियाँ बिल्कुल तैयार है फ्राई राइस के लिए। इसी टाइम पे डाल देना है बॉइल्ड बासमती राइस। फ्राई राइस जब भी बनाए ना तो उसमें गर्मा गर्म चावल का इस्तेमाल ना करें, वरना मिक्स करते वक्त सब्जियों के साथ टूटने का डर रहता है। अब इसमें हरे धनिए के पत्ते डालने के बाद सब्जियों के साथ अच्छी तरह से राइस को मिक्स कर लेना है और इसी टाइम पे चेक कर लेंगे नमक और काली मिर्च का स्वाद। यदि कम लग रहा हो तो डाल सकते हैं इस टाइम पे और मिक्स कर लेंगे राइस के साथ। थोड़ा ध्यान से स्टर करेंगे ताकि चावल टूटे नहीं। लीजिए, ब्रोकली फ्राई राइस बिल्कुल बनकर तैयार है परोसने के लिए। आप सभी को ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अपने मनपसंद सब्जियों को मिक्स करें राइस में और एक नई डिश रेडी हो जाती है तो मैं यहाँ सर्व कर लेती हूँ अपनी बेटी के लिए। फ्राई राइस के साथ सर्व कर सकते हैं रायता या फिर मंचूरियन के साथ या फिर इस तरह भी खा सकते हैं जैसे मैं सिर्फ फ्राई राइस बनाई हूँ। बेटी को देने से पहले मैं इसका टेस्ट कर ले रही हूँ, ये बहुत ही टेस्टी बनी है और खाकर उसने भी बताया बहुत ही टेस्टी लगा उसे भी। तो आप भी बनाएं अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने परिवार वालों के लिए। वीडियो को लास्ट तक देखने का आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अब मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।